नमस्ते विद्या विद्यार्थी मित्रों, SIDDHI HINDI VIDYALAYA YouTube channel पर आप सबका और आपके अभिभावकों का स्वागत है। इस video के अंतर्गत शुरुआत करें उससे पहले सभी को मेरी ओर से सादर प्रणाम, जय श्री कृष्णा। और video की शुरुआत करते हैं कक्षा नाइन्थ सामाजिक विज्ञान में जयदेव जानी। इसके अंतर्गत हम पाठ नंबर पंद्रहवा, जिसका नाम है जल परिवाह और अपवाह, इसके बारे में चर्चा कर रहे थे। और इसके अगले video के अंदर हमने किसके बारे में, सिंधु नदी के जल तंत्र के बारे में जानकारी प्राप्त की थी। अभी तुम्हारे सामने जो नक्शा दिखाई दे रहा है उसे तुम लोगों को समझाने के लिए ये नक्शा आगे के video के अंदर आप लोग देख चुके देख चुके हैं। इस बार फिर से दिखा रहा हूँ ताकि बार बार आप इसको देखो तो इसकी अंदर जो नदियों की प्रवाह का स्थान दर्शाया गया है वो आप क्या कर सको, रिपीटेड कर सको और रिवीजन हो सके। तो इसके अंदर नक्शे को ध्यान से देखिएगा, ठीक है। जब नक्शे को देखो तब तक कल हमने क्या पढ़ा था उसके बारे में बता देता हूँ कि सिंधु नदी का उद्गम स्थान मानसरोवर के पास तिब्बत में है। आरंभ में वह पश्चिम में और फिर उत्तर पश्चिम की तरफ बहती है। वह जम्मू कश्मीर के लद्दाख जिले से क्या होती है, भारत के अंदर प्रवेश करती है। और यहाँ पर वो दुर्गम कोहो या यानी कि खड्डों का निर्माण करती है। उसके पश्चात उसको जम्मू कश्मीर की स्थानीय नदियाँ कौन कौन सी है, जास्कर, नुब्रा, श्योक तथा ऊर्जा जैसी नदियाँ मिलती है। आगे जाने के बाद सिंधु नदी बलूचिस्तान और गिलगित के क्षेत्र से अटक पर्वतीय क्षेत्र पर कहाँ पर पाकिस्तान के अंदर प्रवेश करती है। और पाकिस्तान के मिथानकोट पर सिंधु सिंधु नदी को पांच नदियाँ जो अभी फिगर दिखाई दे रही है उसमें देख सकते हो कौन कौन सी है पांच नदियाँ, झेलम, चिनाब, रावी, ब्यास और सतलज। ये पांचों नदियाँ सिंधु नदी को पाकिस्तान के मिठानकोट के पास मिलती है। और सिंधु नदी के जल का एक तिहाई क्षेत्र कहाँ पर स्थित है, जम्मू कश्मीर के अंदर स्थित है। तो इतनी जानकारी हमने अगले video के अंदर प्राप्त की थी। और इतना जानिए के अंदर और विशेष जानकारी है जम्मू सिंधु नदी के बारे में कि सिंधु नदी की लंबाई उनतीस सौ किलोमीटर है। कितनी है? सिंधु नदी की लंबाई उनतीस सौ किलोमीटर है। और सिंधु नदी के पानी के बंटवारे के लिए 1960 में भारत पाकिस्तान के साथ समझौता हुआ था। कल मैंने बताया था 1960 में जवाहरलाल नेहरू और भारत के, अरे भारत के प्रधानमंत्री जवाहरलाल नेहरू और पाकिस्तान के प्रधानमंत्री, इन दोनों के बीच में क्या हुआ था? सिंधु नदी को जल को लेकर क्या हुआ? बंटवारा हुआ था, यानी कि समझौता हुआ था। उसके पश्चात समझौते के अनुसार सिंधु के जल भंडार में से भारत 20 प्रतिशत जल का उपयोग कर सकता है। सिंधु नदी के जल में से भारत कितने प्रतिशत का उपयोग कर सकता है? 20 प्रतिशत जल का उपयोग कर सकता है। सतलज, रावी और ब्यास के जल के उपयोग से पंजाब, हरियाणा और राजस्थान के दक्षिणी पश्चिम क्षेत्रों में सिंचाई संभव हो सकी है। सतलज, रावी और ब्यास जहाँ पर सिंधु नदी को मिलती है पाकिस्तान के अंदर, तो वहाँ पर बाहर है पंजाब के अंदर, तो पंजाब और हरियाणा के अंदर भारत का सबसे बड़ा बाँध भाखड़ा, नंगल, ये दोनों डैम बाँध कर पाकि पंजाब और हरियाणा के किसानों को कृषि के लिए सिंचाई की उपलब्धि करवाई है। उसके अलावा राजस्थान का जो दक्षिण और पश्चिम विस्तार है उसको भी क्या किया गया, सिंचाई के द्वारा हरा भरा करने की प्रयास किया गया है। तो ये इतनी जानकारी। अब शुरुआत करते हैं गंगा नदी तंत्र। तो गंगा नदी हिमालय की गंगोत्री से निकलने वाली भागीरथी और अलकनंदा देवप्रयाग उत्तराखंड में से एक दूसरे से मिलती हैं। हिमालय के गंगोत्री से निकलने वाली भागीरथी और अलकनंदा, ठीक है, दोनों एक ही नाम है। किसका है? गंगा जी के कई नाम है, भागीरथी है, अलकनंदा है, ठीक है, गंगा है। तो ये एक ही देवप्रयाग उत्तराखंड में से एक दूसरे से निकलती है या फिर मिलती है और पर्वतीय प्रदेश में से निकलकर गंगा हरिद्वार के पास मैदान में प्रवेश करती है। और ये जो उत्तराखंड का पर्वतीय प्रदेश है वहाँ से निकलकर गंगा हरिद्वार के पास मैदानी प्रवेश में प्रवेश करती है, जहाँ पर हरिद्वार के अंदर हमारा क्या लगता है, हरिद्वार के अंदर हमारा कुंभ मेला लगता है। उसके बारे में जानकारी प्राप्त है आप सबको। इसके अलावा हरिद्वार के अंदर हर की पौड़ी का नाम भी सुना है, जहाँ पर गंगा स्नान के लिए काफ़ी सारे क्या आते हैं, यात्रालु आते हैं। हिमालय से निकलने वाली अनेक नदियाँ गंगा से मिलती है, जिनमें यमुना, कागर, घाघरा, गंडक तथा कोसी मुख्य नदियाँ। यमुना हिमालय के यमुनोत्री में से निकलती है। यमुनोत्री हमारा एक तीर्थ धाम है, जिसके बारे में चौदह पार्ट के अंदर तुम लोगों को यमुनोत्री की तस्वीर दिखाई गई थी, यमुनोत्री और बद्रीनारायण की निकलती है। यह नदी गंगा की दाहिनी तरफ से बहकर इलाहाबाद के पास गंगा में गिरती है और इलाहाबाद के अंदर प्रवेश करती यमुना नदी कहाँ को मिलती है? गंगा नदी को मिलती है। घाघरा गंडक तथा कोशी का उद्गम स्थान नेपाल में है। घाघरा, गंडक तथा कोशी का स्थान कहाँ पर है? नेपाल में। नेपाल में से आकर भारत में गंगा को मिलती है, जिसके कारण हर वर्ष उत्तर के मैदानी प्रदेश में बाढ़ आती है। और इसी कारण उत्तरी प्रदेश के अंदर क्या आती है? बाढ़ आती है, क्योंकि नेपाल के अंदर वर्षा होती है तो इन तीनों नदियों का जल आगे बहकर किसमें आता है? गंगा में आता है। और गंगा नदी के अंदर भी पानी की क्या होती है? बढ़ोतरी जी होती है, इसी वजह से बाढ़ का सामना करना पड़ता है उत्तरी मैदान को। कुछ क्षेत्रों में जान माल की भारी क्षति पहुँचती है, फिर भी इन नदियों द्वारा निर्मित उपजाऊ काप के मैदान से भारत ने कृषि क्षेत्र में समृद्धि प्राप्त की है। और भारत का उत्तरी मैदान किसके नाम से जाना जाता है? अनाज भंडार के नाम से जाना जाता है। प्रायद्वीपीय पठारी प्रदेश से निकलने वाली चंबल तथा बेतवा यमुना नदी में तथा सोन गंगा नदी में मिलती है। और प्रायद्वीपीय पठारी प्रदेश की तीन नदियाँ कौन कौन सी है? बेतवा, चंबल और सोन नदी। ये भी कहाँ को मिलती है? गंगा नदी को मिलती है। ये नदियाँ अर्धशुष्क क्षेत्र में से निकलती है तथा इनकी लंबाई भी कम है। ये नदियाँ अर्धशुष्क क्षेत्रों में से निकलती है और इनकी लंबाई भी कम है। इनका जल भंडार भी मर्यादित है, इसमें इतना पानी होता नहीं है। ये थोड़ी सी लंबाई की दूरी तय कर कर गंगा और यमुना नदी को मिलती है। उत्तर तथा दक्षिण में से मिलने वाली नदियों का संयुक्त प्रवाह आगे जाकर दो भागों में बढ़ जाता है। पहला भाग बांग्लादेश में प्रवेश करता है, वहाँ वह पद्मा के नाम से पहचाना जाता है, और दूसरा भाग पश्चिम बंगाल में भागीरथी हुगली के नाम से जाना जाता है। और फिर गंगा नदी उत्तराखंड, उत्तर प्रदेश से बिहार, वाराणसी और उसके पश्चात पश्चिम बंगाल से क्या होती है कि गंगा नदी की धारा दो बाटों में बढ़ जाती है, जिसमें एक हिस्सा कहाँ पर प्रवेश करता है? बांग्लादेश के अंदर, जहाँ को गंगा नदी को पद्मा नाम से पहचाना जाता है, और उसका दूसरा हिस्सा कहाँ पर? पश्चिम बंगाल में कोलकाता के पास भगीरथी हुगली के नाम से जाना जाता है। और अंत में ये दोनों प्रवाह बंगाल की खाड़ी में गिरते हैं। और अंत में ये दोनों प्रवाह, पद्मा है गंगा नदी, ठीक है, वो बांग्लादेश में प्रवेश करती है, तब बांग्लादेश में इसके पश्चात हम जिस नदी के बारे में जानेंगे ब्रह्मपुत्र नदी, वो उसके अंदर मिलती है और इन दोनों का प्रवाह मिलकर कहाँ पर गिरता है? बंगाल की खाड़ी के अंदर गिरता है। गंगा का प्रवाह बांग्लादेश में पद्मा कहलाता है, यहाँ वह ब्रह्मपुत्र नदी के साथ मिल जाता है। <coughs> गंगा का प्रवाह बांग्लादेश में पद्मा कहलाता है और यहाँ पर ये ब्रह्मपुत्र नदी से मिल जाता है। इन दोनों के संयुक्त प्रवाह को मेघना कहते हैं और बांग्लादेश में इन दोनों के संयुक्त प्रवाह को किस नाम से जाना जाता है? मेघना के नाम से जाना जाता है। गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियों का डेल्टा प्रदेश सबसे अधिक उपजाऊ प्रदेश है, उसे सुंदरवन कहा जाता है। और गंगा और ब्रह्मपुत्र नदी द्वारा जिस डेल्टा प्रदेश का निर्माण हुआ है उसे किस नाम से जाना जाता है? सुंदरवन के नाम से जाना जाता है। तो ये हो गई गंगा नदी के बारे में जानकारी।
तो याद रखना गंगा कहाँ से निकलती है कौन कौन सी उसकी सहायक नदियाँ हैं जो उसको मिलती है, उसके पश्चात और कौन सी प्रायद्वीपीय नदियाँ हैं जो गंगा नदी को आगे जाके मिलती है। फिर उसके पश्चात गंगा नदी का प्रवाह आगे कितने हिस्सों में बढ़ जाता है, दो हिस्सों में कौन कौन से राज्य के अंदर जा, देश के अंदर जाता है। तो एक भारत में पश्चिम बंगाल के अंदर और दूसरा बांग्लादेश के अंदर प्रवेश करता है। बांग्लादेश को, बांग्लादेश में गंगा को किस नाम से जब पहचाना जाता है तो पद्मा के नाम से। फिर गंगा, बांग्लादेश में गंगा को कौन सी नदी मिलती है तो ब्रह्मपुत्र नदी। फिर एक और प्रश्न पूछे, गंगा नदी और ब्रह्मपुत्र नदी के संयुक्त प्रवाह को किस नाम से जाना जाता है तो मेघना के नाम से जाना जाता है। और गंगा और ब्रह्मपुत्र नदियों द्वारा निर्मित डेल्टा क्षेत्र को किस नाम से जाना जाता है? सुंदरवन के नाम से जाना। तो ये इतने शॉर्ट क्वेश्चन है, छोटे प्रश्न जो इसके अंदर आ सकते हैं। अब आगे बढ़ते इतना जाने के अंदर गंगा के डेल्टा प्रदेश को सुंदरवन इसलिए कहा जाता है कि यहाँ सुंदरी नामक वृक्ष अत्यधिक संख्या में है। गंगा के जो सुंदरवन है वो किस लिए कहा जाता है डेल्टा प्रदेश को? क्योंकि यहाँ पर सुंदरी के वृक्ष अधिक है। सुंदरी के वृक्ष में से नाव बनाई जाती है। ठीक है, भारत के संदर्भ में सुंदरवन डेल्टा प्रदेश मैनग्रोव जंगलों के लिए प्रसिद्ध है। मैनग्रोव जंगलों के बारे में अभी नहीं बताते हैं, इसके अगले पार्ट में हम इस जंगल के बारे में विस्तार से जानकारी प्राप्त करनी है। अभी सिर्फ मैनग्रोव के जंगलों के लिए प्रसिद्ध है। गंगा नदी की लंबाई 2500 किलोमीटर से भी अधिक लंबी है। अम्बाला शहर गंगा और सिंधु नदी के बीच जल विभाजक का काम करता है। और जो अम्बाला शहर है वो गंगा और सिंधु नदी के बीच में क्या काम करता है? जल विभाजक का काम करता है। अम्बाला से सुंदरवन तक की लंबाई लगभग 1800 किलोमीटर है। अम्बाला से सुंदरवन तक की लंबाई कितनी है गंगा की? 1800 किलोमीटर है, परंतु यहाँ से हल्का सा ढाल है। अम्बाला समुद्र की सतह से 300 मीटर की ऊंचाई पर है और सुंदरवन समुद्री सतह के निकट है। अम्बाला समुद्री तट की कितनी है? 300 मीटर ऊंचाई पर है, जबकि सुंदरवन समुद्री सतह के एकदम निकट है। इस गणना को ध्यान में रखकर सोचे तो प्रत्येक 6 किलोमीटर पर एक मीटर ढलान कम होती है, इसलिए इस नदी में विसर्पण अधिक दिखाई देता है। विसर्पण यानी कि सर्पाकार इसको ज़्यादा दिखाई देता है, क्योंकि यहाँ पर कितनी है देखो, प्रत्येक छः किलोमीटर पर एक मीटर ढलान आई हुई है। ऊपर खाबड़ है कि भाई छः किलोमीटर चलोगे फिर एक मीटर की ढलान आएगी, फिर छः किलोमीटर जाओगे तो फिर एक मीटर, तो ऐसा क्या होगा, सर्पों की तरह उसका आकार बन जाएगा, ऊपर नीचे ऊपर नीचे होगा तो। तो इसलिए इस नदी का विसर्पण अधिक दिखाई देता है। आशा रखता हूँ इस वीडियो के अंदर आप सबको समझ में आया होगा। धन्यवाद।